बच्चों से लेकर बड़ों तक सबके फेवरेट होते हैं ये Aalu chips. ज़रा एक बार इनका आवाज़ सुनिए, ये कितने क्रंची बने हैं। बस कुछ खास टिप्स को फॉलो करेंगे तो आप भी ऐसे ही एकदम क्रंची Potato chips बना सकेंगे। हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Zeenat in the kitchen में आप सबका बहुत बहुत वेलकम है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सबके फेवरेट Aalu ke chips. तो जितने आप chips बनाना चाहते हैं, ज़्यादा कम उस हिसाब से आलू ले लें और इनके छिलके निकाल लें। तो ये देखिए सारे आलू मैंने छिल लिए हैं और ये पाँच आलू हैं, इसमें छोटे और बड़े दोनों साइज़ के आलू हैं। तो एक बड़े से बॉल में आप पानी लेंगे, आधा बॉल जितना। अब Aalu ke chips बनाने के लिए इस तरीके का कोई भी आप स्लाइसर ले सकते हैं। तो आपके पास जो भी अवेलेबल होगा तो उसे ले लीजिएगा। अब आलू के लंबे साइज़ की तरफ से स्लाइसेस करेंगे इसके। एकदम पतले साइज़ के chips बनाने हैं तो उस हिसाब से स्लाइसर को जो है सेट कर लें, जिससे कि एकदम पतले पतले स्लाइसेस आलू के निकले। तो इस तरीके से आलू के सारे स्लाइसेस बना लेंगे। आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है, इसलिए हमें इसे पानी में अच्छी तरह धो लेना है। तो देखिए इस तरीके से एकदम पतले होने चाहिए। ये देखिए, तो ऐसे ही सारे आलू के स्लाइसेस बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप मुझे Facebook पर भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया हुआ है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ ज़रूर शेयर करें और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए सारे आलू के स्लाइसेस बनाकर हो चुके हैं। अब बिल्कुल हल्के हाथों से जो है आलू के स्लाइसेस को धो लेंगे पानी में, जिससे कि इसमें से सारा स्टार्च अच्छी तरह निकल जाएगा। तो एक बार धो लेने के बाद इसमें से पानी अलग करेंगे और दूसरा पानी डालकर दोबारा से इसे धो लेंगे। तो इस टिप को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। दो से चार आलू का इस्तेमाल करके इस तरह ढेर सारे Aalu chips बन जाते हैं। और इन chips को एयरटाइट कंटेनर में अगर डालकर रखेंगे ना तो ये बहुत दिनों तक चल जाएँगे। अब इस तरह धो लेने के बाद इसमें से पानी को जो है निकाल लेंगे। अब एक कॉटन का सूती कपड़ा लेकर अच्छी तरह बिछाएँ और इसके ऊपर आलू के स्लाइसेस को फैलाएँ। अब ये भी बहुत ही ज़रूरी टिप है फ्रेंड, इसे भी ज़रूर फॉलो करें। तो सारे chips को इस तरह फैला लेने के बाद इसमें जो पानी लगा है इसे हमें पोंछ लेना है। थोड़े थोड़े ही डालकर पोंछें, नहीं तो एकदम से एक ही बार में डालेंगे तो अच्छी तरह ये सूखेंगे नहीं।
तो कढ़ाई में मैंने तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। तो अगला स्टेप देख लेते हैं किस तरह इन्हें फ्राई करना है। तो अच्छी तरह सारे देखिए स्लाइसेस को इस तरह पोंछ कर सुखा लें। अगर आपने अब तक चिप्स को ट्राई नहीं किया है तो इस तरह बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएँगे और बच्चे आपसे बार बार बनवाएँगे। तो ये अच्छे से सूख चुके हैं, चलिए अब इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए हमें तेल को पहले अच्छी तरह एकदम कड़क सा गर्म कर लेना है। तो लो फ्लेम पर या फिर मीडियम फ्लेम पर इन्हें फ्राई ना करें, क्योंकि ऐसा करने से कढ़ाई में से जब हम इन्हें बाहर निकालेंगे तो ये फिर से नरम हो जाएँगे इसलिए। तो पहले तेल को अच्छी तरह गर्म कर लेना है, उसके बाद ही हमें चिप्स को फ्राई करना है। अपने कढ़ाई में डाल सकते हैं, बस उतने ही डालिएगा, एकदम से बहुत ज़्यादा भी मत डालिएगा, नहीं तो अच्छी तरह ये फ्राई नहीं होंगे। तो इस तरह अलटते पलटते हुए इन्हें हाई फ्लेम पर ही फ्राई करना है। अगर आपको लगे कि तेल बहुत ही ज़्यादा गर्म हो चुका है, तभी आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल हल्का सा स्लो कर सकते हैं। ऐसे फ्राई करेंगे तो ये एकदम crispy और क्रंची बनेंगे। इन चिप्स को बाहर निकालने के बाद अगर ये हल्के से नरम भी हो जाए ना तो कोई घबराने वाली बात नहीं, इन्हें दोबारा से आप डालकर फ्राई कर सकते हैं, ये एकदम crispy बनेंगे। तो इसी तरह थोड़े थोड़े चिप्स डालते हुए सारे फ्राई कर लेंगे। इन चिप्स को अगर आप बिना फ्लेवर के बनाना चाहते हैं, कोई भी मसाला डाले बगैर तो इस स्टेज पे क्या करना है, थोड़ा सा पानी लेना है, दो से तीन टेबलस्पून जितना, और उसमें आधा चम्मच नमक मिक्स करें। अच्छी तरह नमक का घोल बना लें।
अब हर बैच में जो है हल्का सा दो से तीन बूंदे जितना ही नमक का पानी तेल में ऐड करते जाएँ।
सारे चिप्स में जो है इक्वली टेस्ट आएगा नमक का हल्का सा। बस एक से डेढ़ मिनट में ही ये फ्राई हो जाते हैं, क्योंकि ये बहुत पतले होते हैं और इन्हें ज़्यादा देर अगर फ्राई करेंगे तो ये जल जाएँगे। तो सारे चिप्स अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इन चिप्स में हल्का सा फ्लेवर देते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी में आधा चम्मच जितना चाट मसाला लिया है और आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप चाहे तो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को भी डाल सकते हैं। तो इन दो चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे, इससे जो है चिप्स में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहे तो इसमें काली मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लाल मिर्च को स्किप करके। तो ये अच्छे से देखिए मिक्स हो चुका है। अब सारे चिप्स में इन्हें डाल लेते हैं। तो इस मसाले को डाल लेने के बाद अच्छी तरह मिक्स कर लें। हाथों से मिक्स करेंगे तो चिप्स टूट जाएँगे, इसलिए ऐसे मिक्स करें। तो देखा आपने कितना आसान है और कितने जल्दी से ये बन जाते हैं ढेर सारे चिप्स और इन्हें इस तरह एयरटाइट कंटेनर में डालकर स्टोर कर सकते हैं। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी और आप इन्हें ज़रूर बनाकर ट्राई करेंगे। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.